जै श्री राम, जै हन्मान बावा की और मैं आपका आपका फिर से स्वागत करता हूँ इस सब्वून शिष्टी ग्यान चैनल में और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं क्लीम बीज मंत्र के बारे में हम आपको बताएंगे कि जो क्लीम बीज मंत्र है ये किस देवता या देवी के लिए होता है और इस मंत्र ये मंत्र क्यों पढ़ा जाएगा और इस मंत्र पढ़ने से क्या होगा ये सब इस वीडियो में आज आपको हम बताएंगे तो चलिए शुरूरात करते हैं जए शिरी राम, जए हन्मान बाबा और क्रिष्न बाबा की जए दिखी जैसा हम सभी जानते हैं कि जो पीज मंत्र होता है वो ऐसी ध्वनी है जो हमारे रिशी मुनियों ने सुनी थी जब उन्होंने देवी या देवताओं का ध्यान किया था तो जब हमारे रिशी मुनियों ने जो इश्वर के बहुत करीब थे जब उन्होंने ध्यान किया भगवान कृष्न का तो उनको क्लीम नाम की ध्वनी सुनाई दी इसलिए हम लोग क्लीम जो है भगवान कृष्न का हम लोग बीज मंत्र बानते हैं यह हमारे ग्रंतों का कुरानों में लिखा है तो यह कहना बुचित होगा कि जो क्लीम बीज मंत्र है वो भगवान श्री कृष्ण का बीज मंत्र है और इस मंत्र को करने से आपको भगवान कृष्ण का आशिरवात प्राप्त होगा और आपको भगवान कृष्ण की अलभूती इसी मंत्र से होगी यहां मंत्र जो है यहां बीज मंत्र कलीम जो है यहां प्रेम और जो भी अंदर समस्याएं हैं चित समस्याएं हैं उसका भी समाधान करता है और इसे काम बीज मंत्र भी कहा जाता है देखिए काम बीज मंत्र इसलिए यह कहा जाता है क्योंकि यहां पर काम बीच का अर्थ यह है कि यह काम देओं के समान भगवान श्री टिश्न है तो यह मंत्र बताया हमने आपको बीच मंत्र क्लीम बताया यह मंत्र कभी अकेले नहीं चपा जाता है जैसे अगर आप कुछ अपना हो यह मंत्र तो आप बोलेंगे ओम क्लीम क्रिश्नाय नमा तो यह मंत्र जो है बहुत तेजी से काम करेगा और आप इस मंत्र को और आँख पंद्र करके पड़ते हैं ओम क्लीम क्रिश्नाय नमा तो यह आपको धीमे धीमे आपको भगवान होती होने लेगी और अब क्लीम का अर्थ क्या निकलता है उसके बारे बताते हैं आपको तेकि का ला बड़ी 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 और मा तेकि बिंदी जो है मा का काम करती है तो का मतलब होता है कारण ला मतलब भारी शरीर इ मतलब जो होता है हमारे अंदर का शरीर या आत्मा और मा मतलब होता है पूर्टा तो ये पूरा हुआ क्लीम का अर्थ तो क्लीम जिसका मतलब हुआ क्लीम का जो अर्थ हुआ वो हमारे भारी शरीर और अंदर शरीर दोनों को पवितर करता है अंदर शरीर का मतलब हुआ हमारी आत्मा जो हमारे अंदर बसती है उसको भी पवित्र करता है और हमें पूरता प्रधान करता है और यदि आपको जीवन साथी की तलाश है तो यह मंतर बहुत लाबकारी होता है अगर आपकी शादी नहीं हो रही है तो आप ओम क्लीन प्रिश्णाय नमा जरूर पढ़ें देखिए आपको जल्दी ही इसका फल बिल जाएगा इसके लाबा अगर आपके जीवन में या पती-पती में अगर समंदों में कटास आ रही है या बहुत अधिर लडाई होती है तो इस मंतर का अगर जाप करेंगे तो आपस में एक समाज आजाएगी देखिए लडाई सबकी बीच होती है परन्तु ऐसा ना हो कि लडाई बहुत आगे पहुच जाए तो अगर ऐसा कुछ होता है तो आपस में आप समझ जाएगे कि कौन के क्या गलती किसकी है और फिर जीवन आगे चल पड़ेगा तो यह मंत्र एक विशेश मंत्र है भगवान कृष्ण का और इस मंत्र को पड़ने से आपको भगवान कृष्ण के पास और अनभूती हो जाएगी तो उम्मीद है आपको समझ में आगया होगा कि क्लीम मंत्र किन्द इश्वर का है और क्यों पड़ते हैं और कैसे पड़ा जाएगा सब हमने आपको बताया तो आप मुझे आगया दीजिए अच्छा लगता है तो सबस्क्राइब करिएगा जै श्री राम, जै हन्वान बाबा और कृष्ण बाबा